Hello guys, good morning to all. आप लोगों को आप लोगों के सामने write the structures of the product of the following reaction, ये क्वेश्चन है हमारे एनसीईआरटी क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अल्डिहाइड कीटोन CARBOXYLIC ACID का ही क्वेश्चन है अगले वीडियो में। तो यहाँ पर देखिए, जो प्रोडक्ट बनाना है ना, वो मेजर प्रोडक्ट आपका होना चाहिए, राइट। तो structures of the product of the following reactant दिया हुआ है, प्रोडक्ट आपको बनाना है। तो यहाँ पर क्या है, एसाइल हैलाइड है और यहाँ पर बेंजीन है। आपने फ्राइडल क्राफ्ट एसाइलेशन पढ़ा होगा, पढ़ा है ना। तो ये फ्राइडल क्राफ्ट एसाइलेशन में आता है। तो एनहाइड्रस Cl Cl3 CH2 के प्रेजेंस में क्या बनेगा, तो ये आपको प्रोडक्ट बनाना है। इस तरह से ये पैरानाइट्रोटोलुइन दिया हुआ है और इसमें क्रोमाइल क्लोराइड रिएजेंट है, एच थ्री ओ प्लस के प्रेजेंस में क्या प्रोडक्ट बनेगा। तो आपने टॉलविन से बेंजल्डिहाइड आपने किया है तो वो दिमाग में लाइए। यहां पर एसाइल हैलाइड, एसाइल क्लोराइड से कीटोन बनेगा। यहां पर देखिए, ये आपका अल्डिहाइड चैप्टर है तो अल्डिहाइड का ही क्वेश्चन रहेगा। एनसीईआरटी क्वेश्चन है बट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ये बोर्ड में क्वेश्चन आ चुका है। तो ये डाई अल्काइल कैडमियम है, ये एसाइल क्लोराइड है, क्या प्रोडक्ट बनेगा। इस तरह से ये ट्रिपल बॉन्ड का कंपाउंड है जिसे कहते हैं प्रोपाइन। सल्फ्यूरिक एसिड के प्रेजेंस में और एच जी टू प्लस के प्रेजेंस में प्रोडक्ट क्या बनेगा। तो आइए इन चारों क्वेश्चन का आंसर हम लोग देखते हैं कि आंसर में हमारा जो प्रोडक्ट है वो क्या। तो हम पहला जो क्वेश्चन हमने देखा ये वाला, इसका क्या आंसर होगा यहाँ देखिए, ये हो गया एसिटोफेनोन, ये C O C two H five यहाँ आ जाएगा। सॉरी एसिटोफेनोन नहीं हो गया, प्रोपायोफेनोन, क्योंकि दो एक तीन कार्बन है। तो ये क्या हो गया, प्रोपायोफेनोन हो गया। One phenyl propanone, one phenyl propanone हो गया। तो ये वन और दो कार्बन ज्यादा थ्री हो गया, तो वन फेनाइल प्रोपेनोन हो गया, राइट। और ये प्रोपेनोइल क्लोराइड के प्रेजेंस में बना तो वन फेनाइल प्रोपेनोन हो गया। सेकंड वाला देखिए, ये टॉलविन है और ये पैरानाइट्रोटॉलविन हो गया। पैरानाइट्रोटॉलविन में जब क्रोमाइल क्लोराइड और एच थ्री ओ प्लस का रिएक्शन कराएंगे तो प्रोडक्ट हमारा क्या बनेगा, बेंजल्डिहाइड बनेगा। यानी नाइट्रो तो रहेगा ही रहेगा, पैरानाइट्रो बेंजल्डिहाइड बनेगा। ये मेन प्रोडक्ट आपको यही देखना है, इंटरमीडिएट प्रोडक्ट के चक्कर में नहीं पड़ना है और ना ही इंटरमीडिएट प्रोडक्ट आपको याद करना है।
तो ये क्रोमाइल क्लोराइड CH2 के प्रेजेंस में ये इटार्ड रिएक्शन है, तो पैरानाइट्रो बेंजल्डिहाइड, यही टॉल्विन से बेंजल्डिहाइड बन रहा है। इस तरह से डाई अल्काइल कैडमियम में, सॉरी डाई फेनाइल कैडमियम में, इसको di benzyl cadmium, sorry di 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 benzyl cadmium बोलेंगे। Di benzyl cadmium reacts with acetyl chloride that is ethanoyl chloride in the presence of dry ether to give one phenyl propanone. Ketone बन गया। ये टू मॉलिक्यूल्स है, सी एच थ्री सी ओ हो गया और एक इसका आ गया, ये आ गया यहाँ पर, ठीक है ना, टू लगा दिए तो बैलेंस हो गया, तो ये बन गया वन फिनाइल प्रोपेनोन और कैडमियम क्लोराइड बाहर निकल गया। इस तरह से ये प्रोपाइन है, प्रोपाइन में H2O और Hg2 plus के प्रेजेंस में रिएक्शन कराते हैं हाइड्रेशन सल्फ्यूरिक एसिड के प्रेजेंस में, तो यहाँ भी क्या बन जाएगा, ये प्रोपेनोन बन जाएगा, कीटोन बन जाएगा, प्रोपेनोन बन जाएगा। तो ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आप लोगों के सामने टर्म टू की तैयारी आप कर रहे हैं और टर्म टू बोर्ड की तैयारी है, जो सब्जेक्टिव की क्वेश्चन, सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, इसलिए इसको रिटर्न प्रैक्टिस करना बेहद जरूरी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है रिटर्न प्रैक्टिस करना, तो इसे आप प्रैक्टिस करें, याद करें और कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप डिस्कस कर सकते हैं, नंबर अवेलेबल है साइट पे। तो आज की क्लास यहीं समाप्त करते हैं, फिर अगले वीडियो में अगली क्लास आपके सामने लेकर आएँगे। ओके, ओके बाय, तब तक के लिए धन्यवाद।